दाल वड़ा, मेदू वड़ा, बटाटा वड़ा, वड़े तो बहुत टाइप्स के होते हैं, लेकिन आज मैं जो वड़े बनाने वाली हूँ वो थोड़े से डिफरेंट टाइप के हैं। वो शायद ही आपने बनाए होंगे और खाए होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं वड़ा, लेकिन उसमें बहुत सारे वेजिटेबल्स होंगे और जो आटे मैं इसके अंदर यूज़ करने वाली हूँ वो भी बहुत ही हेल्दी है। तो ये वड़े थोड़े से हेल्दी बनेंगे। थोड़े से मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि वड़े हैं तो उन्हें फ्राई तो करना ही पड़ेगा, तो थोड़े से वो अनहेल्दी हो जाएंगे लेकिन साथ में हेल्दी भी होंगे। तो चलिए वड़े बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए बहुत सारी सब्जियाँ। ट्रेडिशनल तरीके से ये वड़े बिना सब्जी के बनते हैं, मतलब कि इसके अंदर लहसुन, अदरक और मिर्च का पेस्ट ही पड़ता है। लेकिन मैंने इसे थोड़ा सा हेल्दी बनाने की कोशिश की है तो मैंने इसके अंदर सब्जियाँ डाली है। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की लौकी ले ली है, एक गाजर, एक बीटरूट ले लिया है, साथ में थोड़े से लहसुन, मिर्च और अदरक भी ले लिया है। सारे वेजिटेबल्स को मैंने अच्छे से छील लिया है। चलिए अब इसे चॉपर में चॉप कर लेते हैं। आप चाहो तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हो, लेकिन मेरे पास ये चॉपर है, इसमें अच्छे से फाइन चॉप हो जाता है तो मैंने ये ले लिया है। अगर आपके पास इस तरह का चॉपर नहीं है तो आप इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हो। तो इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक बीटरूट, साथ ही में मैंने मिर्च ले ली है। ये तीखी वाली मिर्च है तो आपको जितना तीखा पसंद हो उतनी आप मिर्च इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो मैंने पाँच से छः मिर्च ले ली है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लिया है और गाजर और लौकी को भी मैंने इसके अंदर टुकड़े करके डाल दिया है। दस से बारह मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ली है क्योंकि इसके अंदर लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए अब इसे हम चॉप कर लेते हैं। यहाँ पे मैं चॉपर का यूज़ कर रही हूँ तो मैंने अदरक, मिर्च और लहसुन को भी इसके अंदर ही डाल दिया है। अगर आप सब्जियों को ग्रेट करके मतलब कि कद्दूकस करके ले रहे हो तो उसे आप कूट ले या फिर मिक्सी में पेस्ट बना ले। तो देखिए यहाँ पे हमारी सब्जियाँ चॉप होके एकदम रेडी है। तो इतनी फाइन हमें चॉप कर लेनी है। चलिए अब मैंने यहाँ पे ले ली है एक बड़ी सी परात और इसके अंदर मैं डालूंगी बहुत सारे आटे। तो यहाँ पे परात में मैंने सबसे पहले रख दी है एक छलनी और एक कटोरी। कटोरी से हम मेज़रमेंट करके लेंगे ताकि आपको पता चले कि कितने आटे से कितने वड़े बन सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ज्वार और बाजरे का आटा लिया है। मैं मार्केट से लाती हूँ तो मैंने दोनों आटे मिक्स करके लिए हैं। मार्केट से मैं ऐसे ही लेके आती हूँ दोनों मिक्स करके। तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरी बाजरे और ज्वार का आटा लिया है, मतलब कि डेढ़ कटोरी बाजरे का आटा और डेढ़ कटोरी ज्वार का आटा। और अब ले लेंगे एक कटोरी भर के चावल का आटा। चावल के आटे से ये जो वड़े हैं बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। तो चावल का आटा ज़रूर लें। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है मक्के का आटा, तो एक कटोरी भर के मैंने मक्के का आटा लिया है। सब आटे को हमें अच्छे से छान लेना है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मैंने तकरीबन पाँच कटोरी भर के आटा लिया है सब मिला के। चलिए अब इसके अंदर डाल देते हैं पाँच से छः चम्मच जितना तेल और एक चम्मच डाल देंगे अजवाइन, उसे थोड़ा सा मसल के डालेंगे। दो चम्मच ले लेंगे तिल और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर नमक डाल देंगे। हम गुजराती हैं तो हमें खट्टा मीठा बहुत पसंद है, तो मैंने इसके अंदर ढाई चम्मच जितनी पिसी हुई चीनी डाली है और चीनी की मिठास को बैलेंस करने के लिए मैंने इसके अंदर ढाई चम्मच जितना दही लिया है, मतलब कि खट्टा वाला दही लिया है। अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप चीनी को स्किप कर सकते हो। हम गुजराती का खाना थोड़ा मीठा होता है क्योंकि मीठे के बिना हमारा काम नहीं चलता है, तो हम हर डिश में थोड़ी बहुत चीनी या फिर गुड़ का यूज़ करते हैं। चलिए यहाँ पे मैंने सारी जो सब्जियाँ मैंने चॉप की थी वो इसके अंदर डाल दी है और थोड़ी सी मैंने हल्दी डाल दी है एक चम्मच जितनी। और अब इसके अंदर डाल देंगे धनिया पत्ती, बहुत सारी धनिया पत्ती डाल देंगे। अगर आपके पास मेथी है तो आप मेथी के पत्ते भी इसके अंदर डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास नहीं थी तो मैंने नहीं डाली है। अगर मेथी नहीं है तो आप कसूरी मेथी भी डाल सकते हो। मेरे बच्चों को कसूरी मेथी का टेस्ट इतना पसंद नहीं है तो मैंने नहीं डाली है। चलिए अब आटे को गूंथ लेते हैं। तो इसके अंदर हमने लौकी का यूज़ किया है, तो लौकी में बहुत सारा पानी होता है, तो पानी यहाँ पे हम कम से कम यूज़ करेंगे क्योंकि ये जो आटा है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, बहुत ही लूज़ आटा नहीं हम बनाएंगे। अगर लूज़ बना देंगे तो वड़े अच्छे से नहीं बनेंगे। तो इसके अंदर मैंने थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला है और आटे को गूंथ लिया है। तो इस तरह मसल मसल के हमें आटे को गूंथ लेना है। आप देख सकते हो कि बहुत ही कम पानी का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और आटा गूंथ लिया है। तो इतना हार्ड हमारा डो होना चाहिए। अगर आटा थोड़ा भी लूज़ हो गया तो हमारे वड़े बनने में दिक्कत आएगी, वो थेपते समय हाथ में चिपक जाएगा आटा। तो चलिए यहाँ पे आटा हमारा एकदम रेडी है, इसे हमें रेस्ट नहीं देना है, फटाफट से हमें इसके वड़े बना लेने हैं। लेकिन उससे पहले मैंने यहाँ पे तेल गरम करने के लिए रख दिया है। जब तक मैं वड़े थेप लूँगी तब तक हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो जाएगा। तो चलिए अब वड़े हम थेप लेते हैं। तो वड़े किस तरह थेपने हैं आप देख लीजिए। तो इस तरह थोड़ा सा हमें आटा लेना है और इस तरह जो हाथ की हथेली का ये जो पार्ट होता है वहाँ से हमें उसे दबाना है। तो जो वड़ा है बीच में से थोड़ा सा मोटा रहेगा और साइड्स में से पतला रहेगा। तो इस तरह का वड़ा हमें थेप के तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हो, तो इसीलिए वड़े बन जाते हैं। यहाँ पे हमें एक बात का और ध्यान रखना है कि ये जो वड़े हैं उसमें दरारें नहीं पड़नी चाहिए, मतलब कि ये जो लोई हम ले रहे हैं उसे अच्छे से हम राउंड कर लेंगे, उसके बाद ही उसे थेपेंगे। तो इसके जो किनारी है, जो बॉर्डर है, उसमें दरारें नहीं दिखेंगी। तो ये तो हो गई सिंपल वड़े। और अब इसे थोड़ा सा लुक देने के लिए, मतलब कि थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए इसके ऊपर मैंने लगा दिए हैं थोड़े से तिल। तो इस तरह थोड़े से तिल लगा लेंगे और इसे थेप लेंगे। तो ये देखिए देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो मैंने दो तरह के वड़े बनाए हैं, एक सिंपल भी बनाए हैं और इस तरह तिल वाले भी बनाए हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे वड़े इस तरह थेप के तैयार कर लिए हैं। तो ये देखिए सारे वड़े मैंने थेप लिए हैं। बीच में मैंने मिर्च भी ले ली है, इसके साथ मिर्च बहुत अच्छी लगती है। तो जो कम तीखी वाली मिर्च आती है वो ले ली है, उसके दो टुकड़े कर लिए हैं। और वड़े के साथ चाय बहुत बढ़िया लगती है, तो यहाँ पे मैंने चाय भी चढ़ा दी है। और अब ले लिया है एक टिश्यू पेपर ताकि जो एक्सेस ऑयल है वो सोख हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि तेल अच्छे से गर्म हो गया है। थोड़ा सा हम आटे का पार्ट डाल के देख लेंगे, अगर फटाक से ऊपर आ जाए तो समझ लेना है तेल रेडी है। अब यहाँ पे वड़े को हमें फ्राई करने में भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे नहीं तलना है, हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे तलना है।
क्योंकि इसके अंदर हमने जो आटे लिए हैं, बाजरा, ज्वार, मकाई, उसको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आप लो फ्लेम पे इसे फ्राई करोगे तो इसमें दरारें पड़ सकती है मतलब कि वड़े फट सकते हैं। तो इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। तो इस तरह गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे एक बैच मैंने फ्राई कर ली है और अब दूसरी बैच मैंने इसके अंदर डाल दी है। जब भी हम वड़े इसके अंदर डालें तब गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है और वड़े डालने के बाद गैस की फ्लेम को हम हाई कर लेंगे। तो इस तरह सारे वड़े हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए सारे वड़े हमारे एकदम रेडी हो चुके हैं और अब हमें तल लेनी है मिर्च। तो मिर्च तलने के लिए मैंने जो ज़ारा लिया है उसके अंदर ही मैंने मिर्च डाल दी है और मिर्च को भी मैंने फ्राई कर लिया है। यहाँ पे हमारी चाय भी ऑलमोस्ट रेडी है। तो ये देखिए फटाफट से वड़े बन गए हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है और टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। चाय मुझे अदरक वाली ही पसंद है, मैं बिना अदरक वाली चाय नहीं पीती हूँ। तो चलिए चाय भी हमारी यहाँ पे रेडी है और वड़े भी रेडी हैं और मिर्च भी। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। मिर्च के ऊपर मैंने थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि नमक वाली मिर्च बहुत ही अच्छी लगती है। और चाय भी रेडी है तो चलिए इसे भी छान लेते हैं। तो ये लीजिए तैयार है गर्मा गर्म वड़े। इसे आप चाय के साथ एंजॉय कर सकते हो, कोई चटनी के साथ भी एंजॉय कर कर सकते हो, केचप के साथ भी एंजॉय कर सकते हो। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं और हेल्दी भी हैं, थोड़े बहुत हेल्दी हैं, बहुत नहीं बोलूँगी, लेकिन बाकी वड़ों के कंपेयर में ये थोड़े से हेल्दी हैं क्योंकि ये तेल बहुत ही कम पीते हैं। इसके अंदर हमने खाने वाला सोडा वगैरह कुछ भी नहीं ऐड किया है तो बिल्कुल भी तेल ये नहीं पीते हैं। तो चलिए आपको इसे मैं तोड़ के दिखाती हूँ कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।